स्वारम टेक साथ 4WD वेज रिवर्सिबल प्लाव इसमें पूरा सिस्टम दे रहे हैं डबल नेली डेरिके जो रिवर्सिबल प्लाव को कनेक्टने काम आती है तो दोस्तों इसमें हमें अपना L3 लगा रखा यह जो हमआरा छोटा की रहें ईसको हम лगा रखा है जहां पर आपका कुछ घिर में इल लिखा रहता और आगे द्लिखा रहता है, एल क्यों पर रखा है और में गीर में अपना 3 नमबर लगा रखें और तो बहुत बेंप इनजन है पीज़पन है इफिभी का इंजन है तीन चलेंडर के साथ और इसको अभी हम चला चुके है 177 गंटा इसको अभी हम चला चुके है हुआ कि कर दो दो एंग हुआ अख एंग तो हुआ है पाती दीडर जलताय बिलकुर दोस्टनौ और उपर बैटें दैसे लगेगा कि आथी पर चड़े में और हमारे राजिस्तार में इसकी किमत की बात करें तो दोस्तों आठ लाग से लेकर दस लाग के बीच रहती है कर दो हुआ है झाल कर दो लन आपकी पालना दोसे थोटा मेंगा बढ़ता है तो कि यह तेल फी तो को उसी साप से ही लेता है अभी के साप से तेल लेता ही है किसी भाई ने यही छोटा टेक्टर रखा हुआ है और फिर इतना बड़ा टेक्टर डारेक्ट लेते हैं तो वहां पे तेल में बहुत दिक्ट आ जाती है क्या अच्छा दबा कर चलाते हैं तो गंटे का 6 लिटर के लगबग ले लेता ही आराम से नहीं कि हमारे छोटे भाई 5 लिटर है 2 लिटर तक ही आते हैं लेकिन यह जमीन जादा निकालेगा यह जमीन के दस्टी से देखें जुताई के दस्टी से देखें जिसका कान ज्यादा होगा उतने ही तेल में गंटे जी साब से देखें तो हमें लगेगा कि बाई तेल ज्यादा खा रहे हैं आप देख लो तरफको कुछ गहरा ही देख लो प्लाव की गहरा ही देख कि आप बताओ कि कि इतना गहरा यह ले रहा थी इतना गहरा हैं दोग जो टोज़ बुड़ाँ झाल